अपने कोचिंग टीचर तक को नहीं छोड़ा पास साल पहले जिस कोचिंग में यूनियन पब्लिक सर्विस कमिशन की तयारी की वहां सिलेक्शन का कहकर अपना जूटा सम्मान करवा लिया करवालों को भी बताया कि मैं इंकम टेक्स अधिकारी हो गया हूँ आरोपी सर्वेश कुमावत को जैपूर की विद्याधर नगर पुलिस ने गिरफतार किया है वो जैपूर में अजमेर रोड इस्थित एक होटल में एक लड़की से मिलने पहुचा था तभी पुलिस ने उसे धर्द बोचा वो खुद को नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का जोर्नल डारेक्टर बता कर यूदियों से चेट करता था मोबाइल चेट से पता चला है कि सर्वेश ने 25 से ज़्यादा यूदियों को ठगा है इन में से 21 सरकारी करमचारी है उन से लाखों रुपे हड़प चुका है उसके मोबाइल में कुछ यूदियों के साथ की गई अपति जनक चेट भी मिली है सर्वेश कुमावत उज्जेन शहर से 65 किलोमेटर दूर जायडा का रहने वाला है उसका सपना यूपेसी एक्जाम क्लियर करके अधिकारी बनने का था इसके लिए 2019 में उज्जेन शहर की महंकालवानी जिकालुनी में यूग निर्मान सिविल सर्विस एकेडमी कोचिंग क्लास चाइन की थी कोचिंग संचालक राग्यवेंद्र चोधरी ने बताया एडमिशन लेने के बाद सर्वेश ने पिता की मोत और घर की परिस्थिती ठीक नहीं होने का कहकर फीस माफ करवाली थी चार मेने बाद कोचिंग आना बंद कर दिया था इसी के साथ मैंने रही है एशा इस इंडिया के साथ हल्यवाद